नमस्कार फरीदाबाद, मैं सौरभ भारद्वाज। हम लोग पहुंचे हैं ओल्ड फरीदाबाद के बाज़ार में, अनाज मंडी में, और यहाँ एक कदीमी दुकान है। उस दुकान की दीवार के निर्माण का कार्य चल रहा है। क्यों चल रहा है, क्या विवाद है जो मामला थाने चौकी तक पहुंच गया है, बात करेंगे। हमारे साथ हैं, क्या नाम आपका?
मेरा नाम प्रवीण अग्रवाल है।
जी प्रवीण जी, क्या है ये मामला?
नमस्कार। ये हमारे दादाजी की तकरीबन सौ साल पुरानी दुकान है। दादाजी को गए हुए तकरीबन बीस साल हो गए, तब से दुकान बंद पड़ी है। तो पड़ोसियों ने दोनों साइड में, ये एक ही परिवार है, दोनों तरफ में चार भाई अपनी दुकान चलाते हैं। हमारी बीस सालों से हमारी एब्सेंस का फ़ायदा उठा के इन्होंने इस साइड की दीवार तो अठारह इंच की कॉमन दीवार पूरी छील दी, चार पाँच इंच की दीवार छोड़ी है और अपनी दुकान में वो हिस्सा मिला लिया।
अच्छा, पहले जो वो चौड़ी दीवारें बनती थी, पहले मोटी मोटी दीवारें बनती थी, बड़े आसार होते थे दीवारों के।
कॉलम तो बनते नहीं थे, तो बड़ी दीवारें बनती थी अठारह अठारह इंच की, तो ये पुरानी सौ साल पुरानी दीवार थी, तो उसको पूरा छील के अपनी साइड में कॉलम खड़ा कर लिया और मेरी दीवार तोड़ के, मतलब तोड़े बगैर छील के उसको अपनी दीवार में मिला लिया।
जी।
दो तीन साल पहले इन्होंने दुकान बनाई थी, वो तो हमें मालूम नहीं चला। इस साइड की इन्होंने क्या करा, ये दुकान अभी दो तीन महीने पहले हमारी पूरी दीवार ही तोड़ दी और तोड़ के हमारी दीवार के हद के, हमारी दुकान के अंदर अपनी दीवार खड़ी करने लगे। सारे लेंटर तोड़ दिए, देखो सारे सरिये काट दिए, सरिये काट के बेंड कर दिए, जिससे कि हमारा लेंटर हम कभी दावा ही ना कर सके, लेंटर गिर जाए तो जिससे हम ये दावा ही ना कर सके, यहाँ पे कभी हमारी दीवार होती थी। तो इन्होंने ऐसा करने के बाद में और इधर इलीगल बेसमेंट भी बना ली, बेसमेंट की ना कोई परमिशन ली, बेसमेंट के बाईलॉज फॉलो नहीं किए।
हम्म।
बेसमेंट के बेसमेंट के बाईलॉज कहते हैं कि डेढ़ मीटर पड़ोसी की दीवार से छोड़ के आपको बेसमेंट बनानी चाहिए। इन्होंने उल्टा बेसमेंट में से एक फुट हमारी दुकान के अंदर कब्जा कर लिया है, नीचे से।
नीचे से।
और वो कहते हैं कि हमारी तो पुरानी बेसमेंट है, आज से सौ साल पहले किसकी बेसमेंट हुआ करती थी, बेसमेंट होती ही नहीं थी, ना कॉलम होते थे। ये सब इन्होंने अभी दो महीने के अंदर पुलिस के मिली भगत में, पुलिस के साथ मिल के इन्होंने बनाया है। ना प्रशासन एमसीएफ को इनके ऊपर कार्रवाई कर रहा है। हमने 22 जून को सीपी ऑफिस में कंप्लेंट दी थी, तीन महीने धक्के खाते रहे, एफआईआर तक भी लॉन्च नहीं हुई। 8 सितंबर में जाके हमारी एफआईआर लॉन्च हुई है कि हाँ पुलिस की केस तो बनता है। तब तक ये अपना लेंटर डाल चुके थे। एमसीएफ को ढेरों कंप्लेंट कर ली, सीएम विंडो पे कंप्लेंट कर ली, जॉइंट कमिश्नर एमसीएफ को कंप्लेंट हो चुकी, कमिश्नर एमसीएफ को कंप्लेंट हो चुकी, कोई कार्रवाई नहीं कर रहा। सब मिले हुए हैं, सबके सब मिले हुए हैं, मिली भगत में पूरी दुकान ये बना रहे हैं और हमारी तोड़ के बिल्कुल ऊपर की छत आप देखेंगे हवा में लटकी हुई है और उसी में बल्लियाँ भी फंसा दी हैं इन्होंने कि जिससे लेंटर ना गिरे।
हम्म। हाँ, अभी दिखाया हमने।
पूरा लेंटर क्रैक हो चुका है, कभी भी गिर सकता है, कम्प्लीटली अनफिट रह अनफिट हो गई है कि कभी भी गिर सकती है, कोई रह ही नहीं पाएगा यहाँ पे।
जी, तो अब फिर आपने पुलिस को कंप्लेंट दी?
हाँ, हमने पुलिस को कंप्लेंट करी है, पुलिस ने अब एफआईआर लॉन्च करी। कंप्लेंट तो हमने जून से ही दे रखी थी, अब एफआईआर लॉन्च हुई है, पुलिस उनसे पूछताछ कर रही है। उनके पास में कोई कागज़ भी नहीं है। मेरे पास पूरी रजिस्ट्री है जिसमें रजिस्ट्री में लिखा हुआ है बारह फुट की चौड़ाई है, सन छिहत्तर की, सन उनासी की रजिस्ट्री है। उस रजिस्ट्री में लिखा भी हुआ है कि कई सालों से ये दुकान इन्हीं के पास चली आती है, तो इन्हीं के नाम पे हम रजिस्ट्री कर रहे हैं। तो इसका मतलब सौ सालों से मेरे पास दुकान चली आती है, इनके पास कोई कागज़ नहीं है, एक भी कागज़ नहीं है, ना कोई रजिस्ट्री, ना कोई एमसीएफ का नक्शा पास, कुछ भी नहीं है। फिर भी ये किस बात पे, किस बिना पे क्लेम कर रही हैं, समझ में नहीं आ रहा।
नहीं आ रहा है। तो अभी जो एफआईआर दर्ज हुई है वो किन किन धाराओं में हुई है?
एफआईआर दर्ज हुई है धारा अड़तीस, दो सौ सत्ताईस, दो सौ अट्ठाईस, चार सौ सत्ताईस, चार सौ सैंतालीस, चार सौ बावन। ट्रेस पासिंग, एनक्रोचमेंट और ज़बरदस्ती तोड़ के अंदर घुसना, बिना बताए तोड़ना, क्रिमिनल इंटेंट से किसी की प्रॉपर्टी में घुसना, ये धाराएं लगी हैं।
वो कह रहे हैं कि उन्होंने इन्फॉर्म किया था आपके पिताजी को, लाला जी को जो है, उनको इन्फॉर्म किया था कि हम यहाँ ऐसे ऐसे कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं।
कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं करी। सात सितंबर को एसीपी साहब को भी उन्होंने यही कहा था कि जब हमने इन्फॉर्म किया था, उन्होंने किसी व्यक्ति का नंबर दिया कि हमने इस व्यक्ति के को इन्फॉर्म किया था, हमें नहीं इन्फॉर्म किया था, उस व्यक्ति को इन्फॉर्म किया था। तो एसीपी साहब ने उस व्यक्ति को फ़ोन किया कि भाई आपको इन्फॉर्म तोड़ने से पहले करा था क्या? बोले नहीं जी, तोड़ने के बाद कहा था कि उनको बता दो दुकान टूट गई है, तो वो अपनी बाद में बना लें। वो भी बनाएंगे, ये नहीं बनाएं भी हम ही, और तोड़ने के बाद में वो उस व्यक्ति ने एसीपी साहब को वो बयान दिया है।
वो बयान दिया है। तो फरीदाबाद आप समझ सकते हैं ये जो पूरा विवाद है, इंच इंच ज़मीन का जो विवाद है, वो फ़िलहाल पुलिस थाने तक और कोर्ट कचहरी तक पहुंच गया है। और चार लोगों के खिलाफ पर्चा दर्ज हुआ है।
चार लोगों के।
चार लोगों के खिलाफ ट्रेस पासिंग का जबरन किसी दूसरे के घर में, उसकी उसकी सीमा में, उसकी भूमि में प्रवेश करने का मुकदमा दर्ज हुआ है और गंभीर धारा है ये धारा जो है। फरीदाबाद जोड़ेंगे आपको शहर की ऐसी और महत्वपूर्ण खबरों के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।